हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC means staff selection commission की ओर से ना दोस्तों एमटीएस एग्जाम 2024 के लिए जो है Admit Card जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आप जो है ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करते हैं, मतलब क्या दोस्तों, अगर आप अंडमान एंड निकोबार आइलैंड या फिर झारखंड या फिर उड़ीसा या फिर सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं तो आप जो है अपना Admit Card किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को जो है एक लाइव जो है Admit Card download करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कैसे आप अपने मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप के माध्यम से SSC MTS exam 2024 के लिए Admit Card को डाउनलोड करेंगे, इस वीडियो में हम लोग जो है कंप्लीट डिटेल्स जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है ना गूगल पे आना होगा एंड गूगल पे जो है SSC ER लिख के सर्च करना होगा। तो दोस्तों आपको जो है ना सबसे पहले एक ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे आप जो है ना एसएससी का जो ईस्टर्न रीजन का वेबसाइट है आप इस पर आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों आपको जो है ना यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे। आपको जो है Admit Card का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको जो है बहुत सारे एग्जाम का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको जो है आदर्श पे क्लिक करना होगा। एंड दोस्तों know your status and download e admit card of multitasking staff 2024 exam का यहाँ पे लिंक देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको जो है कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। अभी देखिए जब आप फॉर्म को फिलअप किए थे उस टाइम आपके पास जो है एक रजिस्ट्रेशन आईडी होगा, मीन्स रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, तो आप उसको जो है फिलअप करेंगे। एंड दोस्तों ये जो कैप्चा है, कैप्चा फिलअप करके जो है आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे ना तो आपको जो है अपना Admit Card दिख जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं पता है तो आप क्या करेंगे दोस्तों, आप जो है अपना नाम फिलअप करेंगे, ठीक है, एज पर ऑनलाइन फॉर्म। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन फॉर्म में जिस प्रकार आप जो है अपना नाम को फिलअप किए थे उसी प्रकार से आप जो है अपना नाम को यहाँ पे फिलअप करेंगे। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ को आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। डेट ऑफ बर्थ में दोस्तों सबसे पहले आपको जो है ना यहाँ पे डेट चुनना है, ठीक है। इसके बाद मंथ आप यहाँ पे चुनेंगे। इसके बाद दोस्तों आप जो है ना यहाँ पे ईयर आप यहाँ पे चुनेंगे। तो इस प्रकार दोस्तों डेट, मंथ, ईयर आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद ये जो कैप्चा है ना दोस्तों, कैप्चा को फिलअप करेंगे, जैसे नौ प्लस दो ग्यारह हो रहा है, तो आपके केस में हो सकता है ये नंबर अलग हो, तो आप क्या करेंगे इसको जोड़ करेंगे, ये एक प्रकार का सम है, ठीक है। तो इसका आंसर आप यहाँ पे लिखेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आप देखेंगे ना आपको कुछ इस प्रकार का जो है इंटरफेस दिखेगा। इसमें आपको ये बताया जा रहा है दोस्तों कि आपको जो है एग्जामिनेशन सेंटर में क्या-क्या लेके जाना होगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों आपको जो है ना एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको यहाँ पे लेके जाना होगा। और दोस्तों आधार कार्ड या फिर voter ID card, driving licence, ये सब जो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे दिया गया ना, किसी भी एक डॉक्यूमेंट को आपको लेके जाना होगा। या फिर आप आधार कार्ड लेके जा सकते हैं या फिर voter ID card, PAN card, कोई सा भी दोस्तों आपको जो है आइडेंटिटी के लिए कोई सा भी एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे लेके जाना होगा।
तो दोस्तों ये सब आपको पढ़ लेंगे, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका जो एग्जाम का जो भी Admit Card का डिटेल्स है ना वो आपको यहाँ पे शो किए जाएंगे। जैसे कि सबसे पहले आपको जो है अपना रोल नंबर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन आईडी, मतलब जो भी आप ऑनलाइन किए थे उस टाइम जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर था वो आपको यहाँ पे दिखेगा। आपका नाम दिख जाएगा, आपके पिताजी का नाम दिख जाएगा, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दिख जाएगा और आपका एग्ज़ाम कब है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और रिपोर्टिंग टाइम क्या है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और दोस्तों सिटी ऑफ एग्ज़ाम कहाँ है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप क्या करेंगे ना, आप यहाँ पे देखेंगे रोल नंबर का जो यहाँ पे है ना दोस्तों, ये रेड हो चुका है और थोड़ा बड़ा बड़ा दिख रहा है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। और दोस्तों अगर आपका रोल नंबर यहाँ पे बड़ा बड़ा नहीं दिख रहा है और दोस्तों ग्रीन ही दिख रहा है तो आपको दोस्तों कुछ दिन तक वेट करना होगा। जैसे कि जब आपका एग्ज़ाम होगा ना, उससे दोस्तों पाँच से छः दिन पहले आपका Admit Card यहाँ पे देखने को मिलेगा, मतलब रोल नंबर की जगह रेड रेड आएगा, उससे पहले नहीं आएगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, अगर आपको इस प्रकार का दिख रहा है तो आप जो है रोल नंबर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको जो है कुछ यहाँ पे जो भी इंस्ट्रक्शन है ये आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अभी नीचे आएंगे, I read the instruction carefully पे क्लिक करेंगे एंड दोस्तों डाउनलोड ई Admit Card पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप देख पाएंगे कि आपका जो Admit Card है वो डाउनलोड सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे दिया गया है, जो भी लाइव फोटो आप यहाँ पे लिए थे वो भी आपको यहाँ पे दिखाया गया है। और दोस्तों आपका जो है किस दिन एग्ज़ाम है और क्या रिपोर्टिंग टाइम है और आप लोगों का जो है एग्ज़ाम मतलब कितने बजे से शुरू होगा और गेट बंद कितने बजे से होगा, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और आपको यहाँ पे अपना नाम वगैरह सब कुछ देखने को मिलेगा, आपका डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे जो है आपका एड्रेस और दोस्तों यहाँ पे जो है परीक्षा का केंद्र भी दिया गया है और यहाँ पे जो है किस डेट किस डेट को एग्ज़ाम है सब कुछ यहाँ पे संपूर्ण आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे Syllabus भी दिया गया है कि आपको जो है ए, मतलब क्या क्या यहाँ पे सॉल्व करना होगा, मतलब ये सब दिया गया है, ठीक है। और दोस्तों इसमें ऐसा कुछ खास जानकारी नहीं है, तो आप दोस्तों इसको ठीक से पढ़ लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग जानें कि अगर आप जो है ना मतलब आप अगर ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करते हैं, जैसे कि अगर आप लोग जो है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड से बिलोंग करते हैं, झारखंड से बिलोंग करते हैं, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं ना, तो आपका जो है एसएससी का एमटीएस का जो है वो Admit Card है वो जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में जो है डाउनलोड करने का पूरा पूरी प्रोसेस इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।